हे डेवलपर्स, कैसे हैं आप लोग? मैं आकाश स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं JavaScript का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक रिड्यूस मेथड के बारे में। अब तक हमने सीखा मैप और फिल्टर मेथड के बारे में, अब हम जानेंगे रिड्यूस मेथड के बारे में, जिसका यूज बहुत ज्यादा होता है, पर ज्यादातर लोग इस रिड्यूस मेथड के बारे में जानते ही नहीं है, इसलिए उनका यूज भी नहीं करते हैं। तो पहले हम समझ लेते हैं कि रिड्यूस मेथड का यूज हम करते क्यों है। तो जैसे हम यहाँ पढ़ते हैं, the reduce method is use to reduce an array of values to a single value. It takes a callback function as its arguments and execute that function on each element of the array, accumulating a single output value in the end. तो बेसिकली इसका टोटल कहने का मतलब ये है कि जो Array रहता है उसको हम लोग एक सिंगल वैल्यू में कन्वर्ट कर देते हैं इसकी हेल्प से, और ये सेम मैप मेथड की तरह फिल्टर मेथड की तरह ये भी एक कॉलबैक फंक्शन ही लेता है आर्ग्यूमेंट में, और उसके हर एक एलिमेंट के साथ जो कॉलबैक फंक्शन होता है वो एग्जीक्यूट होता है। तो चलिए अब हम इसका सिंटेक्स देख लेते हैं। सिंटेक्स में हम सेम मैप और फिल्टर की तरह, जैसा कि मैंने आपको बताया, हम रिड्यूस मेथड को लगाते हैं और इसके अंदर एक कॉलबैक फंक्शन देते हैं। इस कॉलबैक फंक्शन के अंदर हमें चार आर्ग्यूमेंट मिलते हैं। पहला होता है एक्यूमुलेटर। एक्यूमुलेटर वो वैल्यू होती है जिसमें हम लोग वैल्यू ऐड करते हैं। करंट वैल्यू जो कि हर वैल्यू बारी बारी से आती है उसे हम करंट वैल्यू कहते हैं। और करंट इंडेक्स मतलब कि जो जो वैल्यू आएगी उसका इंडेक्स नंबर क्या है, और ये Array मतलब कि ये टोटल जो Array रहेगा वो। ठीक है, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं, इस वीडियो को हम अच्छे से देखेंगे तो हम एग्जाम्पल के साथ अभी मैं सब कुछ बताने वाला हूँ कि कैसे क्या चीज़ होने वाली है, तो बिल्कुल भी परेशान मत होइए, बस वीडियो को अंत तक देखिए। मैं वादा करता हूँ कि आपको रिड्यूस मेथड अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए, हमने थ्योरेटिकली काफ़ी बातें कर ली हैं, तो अब हम इसको प्रैक्टिकल करके देखते हैं। तो चलिए सबसे पहले एक एग्जाम्पल लेते हैं। इस एग्जाम्पल पर मैं आपको ये रिड्यूस मेथड लगा के दिखाता हूँ। तो इसको यहाँ पे ले लेंगे। तो यहाँ पे हमें Array की सारी वैल्यू को ऐड करनी है, तो इसको हम रिड्यूस मेथड की हेल्प से कैसे करेंगे तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हम एक कॉन्स्ट सम नाम का वेरिएबल लेते हैं जिसमें हम इससे आई हुई वैल्यू को स्टोर करेंगे। उसके बाद हम इस नंबर्स के Array पर रिड्यूस मेथड लगाएंगे और उसमें कॉलबैक फंक्शन पास करेंगे। अब जैसे कि हमने आपको कहा था कि इसमें जो पहला पैरामीटर होता है वो होता है एक्यूमुलेटर, तो एक्यूमुलेटर हम सबसे पहले ले लेंगे और दूसरा वैल्यू होता है करंट वैल्यू। और अब हम यहाँ पे एक्यूमुलेटर की जो इनिशियल वैल्यू होगी वो स्टोर कर देंगे, मतलब एक्यूमुलेटर इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगा बेसिकली। और अब हम यहाँ से रिटर्न करा देंगे कि ये जो एक्यूमुलेटर है इसमें हम करंट वैल्यू को ऐड कर दें। तो अब क्या होगा कि ये जो ज़ीरो है इसमें सबसे पहले वन ऐड होगा, फिर टू ऐड होगा, फिर थ्री फोर फाइव और सब ऐड होके ये सारा रिटर्न जो है ये सम में आ जाएगा। और इस सम को हम यहाँ नीचे कंसोल कराएंगे और देखेंगे कि हमें फिफ्टीन मिल रहा है, जो कि इन सारे एलिमेंट्स का सम है। तो I hope कि आपको यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। अब इसमें हम आपको एक खास बात बताता हूँ, ये जो इनिशियल वैल्यू है, अगर हम इनिशियल वैल्यू नहीं देते हैं तो क्या होगा, अगर हम इनिशियल वैल्यू नहीं देंगे तो भी ये सेम ही रिजल्ट हमें रिटर्न करेगा फिफ्टीन। बिकॉज क्या होता है कि जब हम ये इनिशियल वैल्यू देते हैं तब तो एक्यूमुलेटर को जीरो ले लेता है, लेकिन अगर हम इनिशियल वैल्यू नहीं देते हैं तो वो एक्यूमुलेटर को वन ले लेता है, और जो ये रिड्यूसिंग मेथड स्टार्ट करता है वो पहले इंडेक्स से स्टार्ट करता है, ना कि जीरो इंडेक्स से। लेकिन जब अगर हम यहाँ पे कोई वैल्यू दे देते हैं तो फिर वो जीरो इंडेक्स से स्टार्ट करता है। मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पे अगर मैं ज़ीरो लिखता हूँ और अब अगर मैं यहाँ पर अगर आपको दिखा दूँ एक्यूमुलेटर को कंसोल करा के, तो आप देखोगे accumulator zero one three and current value one two, मतलब कि ये जीरो इंडेक्स से वैल्यू की स्टार्ट किया है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे इस ज़ीरो को हटा देता हूँ तो आप देखो करंट वैल्यू टू से स्टार्ट हुई है, मतलब जीरो इंडेक्स से ये स्टार्ट ना होकर पहले इंडेक्स से स्टार्ट हुआ। तो सिंपल सी बात है, अगर हम यहाँ पे कोई भी आर्ग्यूमेंट देंगे कॉमा लगा के, ये जो काउंटिंग स्टार्ट करेगा वो जीरो इंडेक्स से स्टार्ट करेगा। लेकिन हम यहाँ पे अगर कोई भी आर्ग्यूमेंट नहीं देते हैं तो ये फिर पहले इंडेक्स से रिड्यूसिंग स्टार्ट करता है। तो आई होप कि आपको इस एग्जाम्पल में ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई होगी। तो चलिए हम अगले एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं और इसको थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेशंस के साथ देखते हैं। यहाँ पर हम यूज़ करेंगे इस एग्जाम्पल का। तो अब हम इसको यहाँ पर सबसे पहले पेस्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे हमें करना है ग्रुपिंग। ग्रुपिंग का मतलब है कि जितने भी फीमेल हैं वो एक साथ हो जाए, जितने भी मेल हैं वो एक साथ हो जाए। तो इसके लिए हम इस पे लगाएंगे रिड्यूसिंग मेथड। तो चलिए सबसे पहले हम इसको स्टोर करने के लिए एक वेरिएबल ले लेते हैं ग्रुप्ड पीपल के नाम से, और इसमें हम पीपल के ऊपर रिड्यूस मेथड लगाएंगे और इसमें कॉल बैक फंक्शन पास करेंगे। जैसा कि मैंने बोला इसमें हम दोनों आर्ग्यूमेंट लिख लेंगे। तो अब इसमें हमें जेंडर वाइज इसकी ग्रुपिंग करनी है। तो सबसे पहले हम एक वेरिएबल ले लेंगे कॉन्स्ट की नाम का, और इसमें हम जेंडर स्टोर कर लेंगे। और यहाँ पर एक्यूमुलेटर की जो इनिशियल वैल्यू है वो हम एम्प्टी ऑब्जेक्ट देंगे, क्योंकि हम ऑब्जेक्ट के अंदर ही मेल और फीमेल की ग्रुपिंग करने वाले हैं। अब हम यहाँ पे चेक कराने वाले हैं कि ऑब्जेक्ट के अंदर अगर मेल जेंडर या फीमेल जेंडर नहीं है तो उसको बना दो। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि अगर एक्यूमुलेटर के अंदर ये जो की है वो नहीं है तो इसके अंदर आइए और एक्यूमुलेटर की के नाम से एक की को बना दो और उसमें एक एम्प्टी Array स्टोर कर दो ताकि हम इसमें वैल्यू पुश कर सकें। और यहाँ पर हम उसी एक्यूमुलेटर में वैल्यू को पुश कर देंगे। तो हम यहाँ पे डॉट लिखेंगे, फिर पुश लिखेंगे और उसके बाद ब्रैकेट लगाएंगे, फिर करंट वैल्यू को उसमें पुश कर देंगे। यानी कि अगर वो मेल होगा तो मेल वाले की में उसकी वैल्यू चली जाएगी, और अगर वो फीमेल होगा तो फीमेल वाली की में उसकी वैल्यू चली जाएगी, यानी वो ऑब्जेक्ट चला जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद हम यहाँ से रिटर्न कराना नहीं भूलेंगे, क्योंकि अगर हमने रिटर्न नहीं कराया तो फिर वो वर्क नहीं करेगा। तो अब फाइनली हमने यहाँ से रिटर्न भी करा दिया है, सारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। तो अब हम इसको कंसोल करा के देखेंगे। तो हम कंसोल कराने के लिए इसको यहाँ पे लिखते हैं और कंसोल कर देते हैं। तो अब हम यहाँ नोटिस करेंगे तो यहाँ पे ग्रुपिंग हो गई है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्रुप पीपल में जो फीमेल था उस फीमेल में जो जो फीमेल हैं वो आ गई हैं, और जो मेल था उसमें जितने भी मेल थे वो आ गए हैं। तो यहाँ पे ग्रुपिंग हो गया। तो मतलब आपने ये देखा कि Array को रिड्यूस करने में हम उसका काम किए, और तो और हम उसका ग्रुपिंग में भी काम कर सकते हैं। तो बेसिकली जहाँ कहीं भी हमें ऐसा लगे कि हम एक वेरिएबल बना के बाहर से उसमें हम वैल्यू पुश करें, तो उससे बढ़िया है कि हम रिड्यूस जो इनबिल्ड मेथड है JavaScript का हम उसको यूज़ कर सकते हैं, जिसमें बाय डिफॉल्ट एक वेरिएबल इसमें रहता ही है, जिसकी इनिशियल वैल्यू हम यहाँ से देते हैं, और अगर इनिशियल वैल्यू नहीं देते हैं तो वो पहले इंडेक्स से रिड्यूसिंग स्टार्ट करता है। तो आई होप कि आपको ये दोनों एग्जाम्पल के हेल्प से रिड्यूसिंग प्रॉपर समझ में आ गया होगा। लेकिन अगर अभी भी आपको कहीं लगता है कि आपको दिक्कत है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं आपकी ज़रूर हेल्प करूंगा कमेंट सेक्शन में जितना मुझसे हो सकेगा।
और ऐसे ही वीडियो को देखते रहिए। आगे आने वाले समय में JavaScript से रिलेटेड और भी वीडियो डालने वाला हूँ। तब तक best of luck and keep learning.